आप लोग गिस करके बताईए यह क्या है अगर नहीं बदा पा रहा है तो मैं लाश में बताऊंगी यह क्या है हेलो हेलो डियर कैसे हैं आप सब स्वागत करते हूं मैं आपका अपने चैनल एचिम मैंट इन आल में हैं हूं आपके साथ नमरता खाना बिना सब रेडि हो गया है मेरा पूजा पार्ट सब कुछ हो गया है और पूजा अगरा करके थोड़ा नास्ता तो मैं करी लेती हूं सबेरी सबेरी जो भी मिले फल है पपिता है पिन कजूर है दूद रोटी है कुछ भी खाई लेती हूं करना मुझे ही फिर मैं खाना बनाने आऊंगी और भी मेरे साथ क्या हुआ है मेरे साथ नहीं सबके साथ होता होगा कि अनरजेटिक हम लोग जब सुभा हूटते हैं बिल्कुल एनरजेटिक फील करते हैं लेकिन दो तीन बज़े के बाद चार बजे के बाद मेरी स्थिति वो होने लगती है बिल्कुल में लगती हूं और फिर तो मैं हमेशा खड़ी जब से बाबू ये तब से इसा हो रहा है तो पांच विजे के बाद मुझे लगता है बस मैं अब लेटी ही रहूं लेट कर मुबाइल चलाओं या लेट कर टीवी देखूं बस फिर उठू नहीं लेकिन अगर मैं सो जाओंगी फिर मैं उठने पाओंगे यहां तक कि एक सब्सक्राइब करें दूसरा क्या है कि जब मुझे करना और इनका खाना खाया हो गया नहावा करना खाली अभी आफिस के लिए निकलेंगे और इनको मैं अब आफिस भेज कर ही बाव के तैयारी में लगोंगी क्योंकि 10-11 की बीच में उसका करना होता है लगवक सवाधा सा फिर मैं उसको निगाल के दूंगी और अपना खाना निकाल लूँगी मैं भी खाई लेंगी होता क्या है कि अगर आफ्टर डिलीवी या फिर नॉर्मन में भी आप कई वार खाई थोड़ा खाईए लेकिन कई वार खाये तिन-चार खाई लेकिन बहला है ऐसा करने ही पाती जलदी खाले एको आफ़न देखा वह भी हाई इसरोग में अपना फाना टी का एकोई तो करते हिए शीरा uploads अर खौने कियां और पर लोग जोगी आपने केको बीच समीन है और आज तो बच्ची को अगर हर दो दिन में तेल लगाते हैं तो मैं साथ जबने लगता है जो कि आगे चल कर गहाँ का भी रूप ले लेता है इसलिए आज मैं इसको सेंपू करूंगी और जब तक मैंने खाया फिचन में बरतन रखने गई थोड़ा सा पॉनी इसके लिए उबालने के लिए चाहाया इसका कपड़ा ढूंडा इतना इस दिर में मेरी बेटी देखिए कहां पहुंची है देखिए थोड़ा देर के लिए म इसको लगा कि बाबू बोलते हैं इसको अचाहां करो दो बाल मैंने धुखा खा लिया कि बाबू यहां कैसे आगई पहले बाबू इसनी बड़ी तो बड़ी हो गए बिल्कुल बच्चा के सब्सक्राइब बिल्कुल दोखा लगता बबाबू सोई हुए तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हूं आप लोग अच्छे होंगे चैनल पर जूना है चैनल अब्सक्राइब करिएगा विडियो पतंद आए तो लाइक करिएगा कमेंड कर अपने प्रतिक्रियाग जरूर दीजिएगा और आप लोगों को एस्पी जनमाश्ट में जनमाश्ट में की धे और यहां पर दूद वाला तब तक दूद लेके आगया उसका भी टाइम उनका भी टाइम दस से साड़े दस होता है तो मैं लगे हाथ दूद भी गर्म कर लूँगे अब देखे काम पर ही काम होता है आप सोचेंगे कि मैं रूख जाओं अगर मैं इतना देद निकाल लेती कि एनको मेरे कान होता कि मैं खाना खाओं रहा है आद घ्रूरे बढ़ना गई। इतना दिर में यह सारा काम कम्तेट कर लिए अपना वी खाना हो गया और अब दूद को चढ़ाद करके और दूद में तरफ में जरूर डालती हूं ने तो दूद से इसमेल आती है तिस पाइब को दो कर डालने कर रही हूं और मुझे लग रहा है कि मैं सक्सेस हो जाओंगी किस दिन तक अगर इस पूटिन पर चल गई तब तो काम्याब हो जाओंगी कि मैंने कम करके दूद रख दिया है और इसलिए तुरंत लगे हाथ मैंने दूद चढ़ाया क्योंकि कल थोड़ा सा मैंने लेट गया था मैं सूच रहे हैं अच्छा ठीक है चढ़ा लोंगी और इसी में लेट हो गया टंक साप करने लिए और यह देखिए पूरा दूद इस कल मैंने फ्राय कर गई लेजी वगेरे डारता मैंने खा लिया था लेकिन के दूद फड़ जाना आप पनिर खा लिजे ज्यादा बेतर है लेकिन इसमें दूद अगर फड़ जाए तो एक तरह दे बरवाज ही कहलाता है और यह बहुत बुस्ता रहे ते लोज और तुमारा आधिना रहे तुमारा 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 फ़जे और बहुत कर दpex अचार, बहुत नह थार गई पोल्हन धुलो यह पoggमारी तुमारा खोड़ इसमें छाह रहे तूमारा हर तो कह खूद नहा तो डियर आप लोग जो भी चैनल पढ़ना है चैनल किजिएगा सब्सक्राइब वीडियो करिएगा लाइक और कमेंट जरूर करिएगा आप लोगों के कमेंट का मैं रिपलाइ करती हूँ मैंने कल एक वीडियो डाला था कि अपने स्टीच का जो आपको स्टीच लगता है नॉर्मल डेलिवरी के बाद जो टांके लगते हैं देखवाल कैसे कि जी और बिल्कुल 100% वो सक्सेस्फुल रहा मैंने जो किया मेरे उपर वो 100% सक्सेस्फुल रहा बेबी मसाज की बारे में में भी है कि आप कैसे कर सकते हैं क्योंकि मैंने अपनी बेटी का वेट गेन किया है यह बहुत बड़ी उफलब्दी होती है कि सिर्फ फिडिंग ही जरूरी नहीं होता है बच्चे को फिडिंग तो कराना है आपको यह पता लगाना है कि बच्चे का आपके दूस से फिड़ भर रहा है या नहीं और उसके बाद फिर आपकी बच्चे को का जो है वेट भी गयन होना चाहिए एक स्वस्त बच्चे का वेट जो है मैंने में कम सक माधा के जी बढ़ना चाहिए तो यह भी किसी वीडियो में सेयर करूंगी मेरे बच्चे का कितना वेट हुआ जब मैं आफ चाहिए पहले तो यह नहीं बनता है और बच्चे के सर में तो तेल देना ही देना है पहले तो हम लोग सरसों तेल का यूज करते हैं अभी तो डॉक्टर ने नारियल तेल कर दिया है लेकिन ने कोहलू का भी तेल दिया करती थी तब जब इसे सर्दी खांसी नहीं था रोज तेल नारियल तेल पर जादा है अब में फेस पर मसाज होता है बच्चे दूद पीते हैं तो मैं ये बिल्कूल गहराई से एक वीडियो से एर करऊगी और इसको रेडियी कियos कर you पर और इसको रेडी करने के बाद मैंने उसको वहां पर लेटा दिया है अब यहां पर मैं बेटी ठीक कर लूँगी और ठीक करने के बाद बेटी को यहां लेते आऊंगी और पिडिंग कराने के बाद बेटी को सुला दूँगी और सुलाने के बाद कुछ कपड़े भी हैं जो कि मसीन में मैंने डाला हुआ है और अब पहले मैं क्या करते थी खड़ी होकर एक काम को कंप्लीट कर लेती थी कपड़ा दो रहा है अब मैं इसा नहीं करते हूं कि पहर में बहुत जादा है दर्द होने लगता है जबकि दू के सुलाने में उसको एक से देड़ बज गया कुछ कपड़ा मसीन में डाल दिया है और सुलाने चकर में किसी से बात भी करने लगती हूं और मोवाइल भी देखने लगती हूं कि यहां पर मैं दूद और जीरा पॉडर ले लोंगी क्योंकि अभी मैं जीरा का वो नहीं बना प और यहां पर मैं पी कर इसको ग्लास भी लगे हाथ दो लोंगी और जो भी एक दो बुंद दूद गिरा है उसको भी पोच लोंगी चीठी के डर से और एक दो ग्लास इसे का बरतन यह समय उनके भरूसे नहीं रखती हूं जितना संबभ होता है मैं करते जाती हूं किचन हमे कर तो चलिए अब लगते हैं दूसरे कामों में तेहां पर यहां पर जो मैने Volvo को भी ष्च्टान कराया तो बिना साब किये हिए उसको सुलाया चुलाने के बाद आ घwritten और पिया अब जहां पर मैं क्लीन करूंगी और क्लीन करने के बाद तो यहां आज मैंने सोचा है आज मेरी बेटी का दो मेहना हो गया तो मैं कुछ स्पेशल पीक अपने बेटी का फोटो सूट करूंगी तो इसलिए यहां पर मैंने इसको करटन को लगाया है बैक्ग्राउंड अलग लग कलर से आप लगा सकते हैं तो इसमें मैं भी सेज कुछ सेयर नहीं करूंगे अगर आ गया था और खाना अपना खा के हम लोग सब अराम करने चले गए थे बेटा भी बेटी भी मैं भी थोड़ा देर आराम मैंने भी किया उसके बाद बेटा को उठाया बाद बिटा दिया अब वह हॉमबर्ग करने पर लगा है और लगवाग अभी साम के साड़े 5-6 हो रहा है मैं बेटे-बेटे सारा कपड़ा फोल्ड कर लूँगी कपड़ा सुखते जाता है उठा उठा कर टप में रखते जाती हूं जरूरी नहीं है कि रोज ही मैं फोल्ड कर लूँ अगर आज नहीं कर पाई तो फोल्ड करके इसी तरह टप में रखके मैं ट्रंक पर रख देती ह अगले दिन करती हूँ कि कपड़ा चारों तरफ फैल जाता है और कोसिद करती हूँ क्या कि जिस दिन उठाऊ उसी दिन फोल्ड कर लो लेकिन बेट सीड़ वगरा जिस दिन धूलती हो उस दिन नहीं हो पाता है तो मैंने लगा दिया है प्रवचन यानि जो कथा होता है बेटे को हमबर्ग करा रही हो और उसके बाद यहां पर मेरा बीटा पीठ में पॉडर लगा रहा है क्योंकि बोला बीटु बहुत पसीना आ रहा है मैंने का बेटा पसीना नहीं लगाते हैं क्योंकि बहुत ही भी हिसाब गर्मी है तो उसने पहले पोच्छा है शुके से फिर पॉडर डाला है जितना उससे संबब है बेचारा बहुत मेरा केयर करता है और पुलता भी या में साथ भाफ करते राची है यहां को में सारे कोई से सब्सक्राइब कर लेती है और यहां पर मैं आ गई हूँ रात का खाना बनाने मेरा रोटी बन गया है कोकर को मैंने दो कर रख दिया है सुभा के लिए ताकि सुभा मुझे धोना न पड़े वो लेट से आएगी या सबेरे आएगी तो मैं कुछ बरतन धो लेती हूँ जो कि मुझे सुभा जरूरत हो और मैं बना कर रख देती हूँ ताकि कबड़ा वगएर भी समेटने में समय लगेगा और यह जो दूद फटा हुआ था इसको मैं गूड वगएर यलेची वगएर डाल के तयार कर लूँगी इसको खाने से भी कापे एनरजी आपको मिलता है और परवल का मैं जो होता है भाजी टाइब का मोटा मोटा वह बना लोंगी शलाद रहेगा दूर रचेया केला है तो यहां पर जितने परवल है पिला हो रहा तो एक सास में सारा परवल काट लोंगी और छो सबजी धुया था सुबह आप लोगों से देखा था तो जह सबजी है और इसको भी में रक लोंगी और पूरा कीचन इस तरह से साप कर लूँगी तो खाना ये रोटी मुंजा बना लिया है गर्मी बहुत ही जादा है इतना काम करते करते मेरा पूरा ब्लाउज देखेगा भींग गया है और वो दाल था मसूर का जो कि मैं फेकती नहीं हूं साम को भी एक बार ये रात को भी ब कमेंट जरूर किजिएगा बाइवा डियर बाइवा लब यू ओल और इसके बारे में मैं बता रही थी कि यह क्या है आप लोगोंने कर लिया होगा अगर नहीं किया है तो यह जो है यह सनमाइखा का होता है इसको केटलोग होता है कि अगर आप को चीज बनवा रहे हैं तो में कौन सा आप सनमाइखा लगा सकते हैं तो कुछ एक गुलासी वाला सनमाइखा होता है उसमें स्क्रेच आयाता है मैं स्क्रेच वाला बिल्कुल लगवाना नहीं चाहूंगी क्योंकि अभी बच्चा बड़ा है दूसरा बच्चा बड़ा होगा तो दुबारा यह पेश्